हेलो एवरीवन, दोस्तों एक बार फिर से मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं एक और नई शानदार क्लास में। मैं महेश यादव। कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग? होपफुली आप सब लोग बढ़िया होंगे, चुस्त दुरुस्त होंगे। जैसा मैंने आपको कल आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि कल एक और शानदार क्लास लेकर आऊंगा जो आप लोगों के लिए इतनी ज्यादा इसेंशियल रहेगी कि जो फर्स्ट क्लासेस आप लोगों ने वॉच कर रखी है उसी के बेसिस पर आप लोग देख पाएंगे। एक मैं प्रैक्टिस सेशन भी लेकर आऊंगा, सेंटेंसेस आप लोगों के सामने रखूंगा और फिर मैं आप लोगों से पूछूंगा कि कौन सा शब्द यहां पर क्या कार्य कर रहा है। दोस्तों क्लास चल रहा है हमारा द पार्ट्स ऑफ स्पीच। किसकी बात हो रही है मित्रों? The parts of speech. आज हम इस पार्ट को पूरा कर लेंगे और पार्ट्स ऑफ स्पीच में भी class number third part zero three is going on. ये रहा मित्रों। समझना है मित्रों आप लोगों को कि ये पार्ट्स ऑफ स्पीच किस हिसाब से फंक्शन करते हैं। होपफुली आप लोग काफी अच्छा एंजॉय भी कर रहे होंगे, इस टॉपिक को पढ़ भी रहे होंगे अच्छे से, ठीक है। यदि ऐसा है तो फिर अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं, ठीक है। चलिए दोस्तों, नाउन और प्रोनाउन पढ़ लिया था, आज हम आप लोगों के सामने लेकर आए हैं एडजेक्टिव, बोले तो विशेषण, ठीक है। एडजेक्टिव का मतलब ही दोस्तों क्या होता है? एडेड टू समथिंग, कुछ जोड़ा हुआ, ऐड करना मित्रों। तो अब ये होता क्या है, इसकी डेफिनेशन आप लोगों के सामने रख रहा हूं ताकि आप लोगों को कुछ अच्छी तरीके से ये चीज समझ में आए। दोस्तों एडजेक्टिव का मतलब ऐड करना होता है और होता क्या है वो भी देखिएगा। तो ये रहा एन एडजेक्टिव is a word, ठीक है। क्या देखा है दोस्तों, फटाफट देखिएगा। An adjective is a word, एक एडजेक्टिव ऐसा वर्ड होता है, ठीक है, which is used, which is used, जिसका हम यूज करते हैं, which is used to add something, to add something, किसमें, to the meaning of a noun.
to the meaning of a noun. ये रहा मित्रों, हमारे सामने निकल कर आया कि एडजेक्टिव किसे कहते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि एडजेक्टिव का मतलब ही होता है एडिट टू समथिंग, किसी चीज में जोड़ा हुआ। मतलब एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड होता है which is used to add something to the meaning of noun. Definition हमें बिल्कुल भी नहीं रटनी होती है दोस्तों, इसीलिए आपको मैं थोड़ा सा आगे लेके चलता हूं और बड़े आसान शब्दों में हम बात करते हैं। देखो दोस्तों, एक तो इस एडजेक्टिव का मतलब किस हिसाब से अपन लोग निकालें। दोस्तों एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द है जो नाउन या प्रोनाउन, जहां जहां नाउन की बात हो रही है वहां प्रोनाउन की स्वतः ही बात हो जाएगी। संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की क्या बताता है बताओ, विशेषता बताता है या फिर इनको क्या करता हो, मॉडिफाई करता हो। मॉडिफाई बोल दो या फिर मित्रों आप लोग ध्यान देना क्वालिफाई आ जाए, कुछ भी आ जाए, मॉडिफाई या फिर क्वालिफाई। ठीक है मित्रों, एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द होता है मित्रों जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की क्या बताता है, विशेषता बताता है। बताओ जरा कोई दिक्कत किसी भी प्रकार की? ठीक है, जैसे आपने पहला ही सेंटेंस बता दिया, प्रताप जो था, महाराणा प्रताप की बात कर रहे हैं, Pratap was a brave king, Pratap was a brave king. और इसके अलावा देख लेते हैं, ऐश्वर्या इज ब्यूटीफुल, ये रहा मित्रों, that is a nice pen या that is a nice car, ये रहा मित्रों। पहला सेंटेंस आपने देखा, प्रताप वाज, प्रताप किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट का फंक्शन कर रहा है, आपको पता है नाउन है, वाज यहां पर वर्ब है, ए मित्रों आर्टिकल है, बोले तो डिटर्मिनर है, किसके लिए यूज हुआ है, किंग नाउन के लिए। और राजा कैसा है मित्रों बताओ, जल्दी बताओ, किंग है दोस्तों brave, brave king, king brave, brave king. इस राजा के बारे में हमें अतिरिक्त जानकारी दे रहा है, इसलिए एडजेक्टिव आ गया। तो एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द होता है जो हमें अतिरिक्त जानकारी मुहैया करवाता है, अतिरिक्त जानकारी देगा मित्रों, क्या देगा बोलो, अतिरिक्त जानकारी देगा। किसके बारे में बता दो जरा, नाउन या प्रोनाउन के बारे में।
याद रखना दोस्तों, क्या बोला है आपने कि नाउन या प्रोनाउन के बारे में हमें अतिरिक्त जानकारी देने का काम सिर्फ और सिर्फ कौन करेगा? आपका बताओ कौन करेगा? नाउन कर, एडजेक्टिव करवाएगा। एडजेक्टिव के माध्यम से ही हम किसी की विशेषता बताते हैं। जैसे दीवार नाउन है दोस्तों, दीवार की विशेषता बता दो, दीवार सुंदर है, मोटी है, पतली है, मजबूत है, कमजोर है, आपने बता दिया। सर पंखा, बिल्कुल पंखा तो नाउन है, किसी का नाम है, पंखा कितना है, महंगा है, सुंदर है, अच्छा है, बुरा है, घटिया है, बढ़िया है, बढ़िया पंखा, अच्छा पंखा, बुरा पंखा, महंगा पंखा, पंखा की विशेषता बता दी। कमरा बड़ा है, छोटा है, सुंदर है, बुरा है, गंदा है, साफ है, कुछ भी देखिएगा। पहले आप अपन लोग बोलते थे ना, राजाधिराज, महाराज, गदाधर, सेना, पता नहीं क्या क्या बोला करते थे। ये सब विशेषता ही थी उस राजा की। राजाधिराज, महाराज, ठीक है, पता कितने सारी विशेषताएं अपन लोग लगाया करते थे राजा को चढ़ाने के लिए। उससे पहले उसकी विशेषता बता बता के, बता बता के। कई बार पंडित महाराज भी गणेश जी भगवान को बुलाने के लिए, ठीक है, ओम गणेशाय नमः ऐसे बोलते रहते हैं, ठीक है, देवों के देव और वो देव और ये देव और आइए और पधारिए, पता नहीं क्या क्या। सीधी सी बात है कि हे गणेश जी भगवान आइए पधारिए और कार्य को सिद्ध करिए, और बच्चे से कोई गलती होगी तो उसको माफ कीजिएगा, क्षमा कीजिएगा। हम हर जगह विशेषता लगाते हैं। आप बड़े चतुर हो, आप बड़े सुंदर हो, ठीक है, आपका शर्ट सुंदर है, ठीक है, आपका मार्कर महंगा है, ठीक है ना, आपकी अंग्रेजी अच्छी है। आप हर जगह देखिएगा, हर जगह एडजेक्टिव यूज करते हैं। उनका घर बहुत बड़ा है, सुखी जीवन है, ठीक है ना, बहुत अच्छी मूवी है, इस प्रकार से समझ में आ गया। तो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के बारे में विशेषता बताने वाले शब्दों को मित्रों हम क्या बोलते हैं? विशेषण बोलते हैं। कुछ और भी जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बार एडवर्ब बताऊंगा, ठीक है। देखिए, जिस प्रकार से एडजेक्टिव के बारे में देखा कि an adjective is a word which is used to add something to the meaning of a noun, वैसे ही ध्यान देना, हम आपके सामने लेकर आए हैं एक और चीज, एडवर्ब, ठीक है मित्रों, जिसका हिंदी होता है क्रिया विशेषण। बोलो मित्रों क्या होगा? क्रिया विशेषण। दोस्तों English में दो शब्द होते हैं, एडजेक्टिव और एडवर्ब। ये दो ऐसे शब्द हैं जिन्होंने ठेका ले रखा है दूसरे शब्दों की क्या बताने की, विशेषता बताने की।
विशेषता बताने की गारंटी या ठेका कौन कौन से शब्दों ने ले रखा है मित्रों? एडजेक्टिव ने और एडवर्ब ने। मित्रों ध्यान देना, एडजेक्टिव और एडवर्ब दो ऐसे शब्द हैं English में, ठीक है, जिन्होंने दूसरे शब्दों की विशेषता बताने की गारंटी ले रखी है। मित्रों एक बात पर फिर ध्यान देना, एडजेक्टिव किसकी बताता है, एडवर्ब किसकी बताता है तो बता दिया, लेकिन एडवर्ब किसकी बताएगा ये देखो। एडवर्ब का हिंदी होता है क्रिया विशेषण। क्रिया का मतलब वर्ब, विशेषण का मतलब एडजेक्टिव, और दोनों को मिला दें तो आ जाएगा क्रिया विशेषण, बोले तो एडवर्ब। ये लो दोस्तों, ठीक है। An adverb is a word which is used to add something in the meaning of a verb, an adjective or another adverb used in a sentence. क्रिया विशेषण क्रिया की विशेषता, विशेषण की विशेषता, और पूरा शब्द क्रिया विशेषण बोले तो एडवर्ब की विशेषता। तो डेफिनेशन देख लो दोस्तों, क्या होता है, डेफिनेशन भी समझ लो आप। An adverb is a word which is used to add something in the meaning of a verb, an adjective, विशेषण, and another adverb, क्रिया विशेषण, used in a sentence. मित्रों बड़ा मजा आएगा आपको ये पढ़ने के बाद, कुछ भी चीज नहीं बचे, डेफिनेशन बिल्कुल नहीं रटनी है, आपको भी पता है कि मैं डिटेल में पढ़ाता हूं, फिर इनको शॉर्ट में भी आप लोगों के सामने रख देता हूं। एक एडवर्ब जो है दोस्तों, एक ऐसा शब्द है which is used to add something in the meaning of verb, बोले तो क्रिया, एडजेक्टिव, विशेषण, और दोनों को जोड़कर आ गया क्रिया विशेषण और अनदर एडवर्ब। क्रिया विशेषण और क्रिया विशेषण की विशेषता बताने का ठेका किसके पास है मित्रों? एडवर्ब के पास है। ठीक है, जल्दी बताइएगा, मेक इट फास्ट।
आप, अब आप यहां पर एक बात कह सकते हैं मित्रों, जितने भी पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं, एडजेक्टिव ने तो यह कह रखा है क्या कि भाई नाउन और प्रोनाउन का ठेका तो मैंने ले रखा है, इनकी विशेषता बताने का ठेका तो एडजेक्टिव के पास है। और एडवर्ब क्या कह रहा है? एडवर्ब कह रहा है भाई नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर, बताओ किसको छोड़कर है? नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर। फिर से बोलो, नाउन या प्रोनाउन को छोड़कर, को छोड़कर अन्य सभी की विशेषता, अन्य सभी की विशेषता कौन बताएगा बताओ? एडवर्ब बताएगा। ठीक है मित्रों, विशेष ध्यान देना है भाई। ओके, नाउन या प्रोनाउन की विशेषता तो आपका एडजेक्टिव बताएगा और अन्य सभी की विशेषता एडवर्ब बताएगा। मेरे हिसाब से यहां तक आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर आगे चिंता भी नहीं करनी है। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने का ठेका, कॉन्ट्रैक्ट, जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी एडजेक्टिव ने उठा रखी है और अन्य सभी की विशेषता, अन्य सभी में कौन-कौन आता है मुख्यतः? वर्ब या फिर एडजेक्टिव या फिर किसी वाक्य में प्रयुक्त दूसरी एडवर्ब या कई बार तो होल सेंटेंस, पूरे वाक्य को ही विशेषता बता देगा। हॉल का हुल नहीं है, हॉल पूरे वाक्य की विशेषता बताने का मतलब एडवर्ब सबको लपेटे में ले सकता है नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर। आगे दोस्तों यही बात आपकी इतनी ज्यादा काम आएगी, इतनी ज्यादा काम आएगी, इट विल बी बल्ले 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 आफ्टर लर्निंग दिस। जरा देख लेते हैं कैसे। पहला, रमन वर्कड हार्ड, पहला सेंटेंस। दूसरा sentence, Raman worked very hard. Raman is very wise.
Frankly I am a liar. दोस्तों आपके सामने मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, इनको आप अच्छे तरीके से समझ लो, मेरे हिसाब से आप लोगों की समस्या जो है वो दुरुस्त हो जाएगी। जल्दी कीजिए मित्रों, आइए जरा कैसे और किस हिसाब से इसको पढ़ने के लिए मैं एक बात आप लोगों के सामने रखूंगा मित्रों, और ये रहा एम पी टी आर। फिर से बोलो मित्रों क्या है? एम पी टी आर। बोलो जरा क्या है? M P T R. M का मतलब मित्रों है मैनर, बोले तो हाउ का आंसर देने वाले तमाम शब्द मैनर में आएंगे। हाउ बोले तो मित्रों कैसे। आगे देखिएगा, पी से मित्रों बना है प्लेस, ठीक है, प्लेस बोले तो मित्रों वेयर, हिंदी होता है कहां। टी से मित्रों बना है टाइम, when, हिंदी होगा कब। और आर से मित्रों बना है रीजन, वाई, क्यों। दोस्तों मेरा काम है आपको इस पॉइंट को बहुत आसान बना देना, इजीली आप लोगों के सामने, लूसिडली आप लोगों के सामने प्रेजेंट करना, और मैं इसको प्रेजेंट कर भी रहा हूं, ठीक है। जितना अच्छे से इसको प्रेजेंट करेंगे उतना हमारे सामने चीजें बिल्कुल क्लियर, क्लियरली निकल कर आएंगी। देखिए दोस्तों, चार शब्द मैंने ब्रॉडली देखे हैं, मेजर जो फोर जो एडवर्ब्स हैं कौन कौन सी है? M P T R, manner है, प्लेस है, टाइम है और रीजन है। ये जितने भी शब्द हैं दोस्तों, ठीक है, ये बताने वाले शब्द सब के सब एडवर्ब होते हैं। और या फिर एक शब्द आप फ्रीक्वेंसी को भी ध्यान में रखिएगा, फ्रीक्वेंसी बताने वाले, फ्रीक्वेंसी होता है how often, कितनी दफा वह प्राय यहां आता है, how often. ये लो जी, वह हमेशा यहां आता है तो उसके आने की जो फ्रीक्वेंसी है मित्रों वो हमेशा के तौर पर है। ठीक है मेरे भाई, ऐसे समझना है। इनका आंसर जो है दोस्तों वो केवल और केवल मित्रों क्या होगा? एडवर्ब होगा। अच्छे तरीके से ध्यान दे लेना।
बताओ कोई दिक्कत है तो आप लोगों को यहां तक? मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आप लोगों को यहां पर नहीं है। चलूं क्या फिर आगे? यदि नहीं है तो आगे लेके चलता हूं आप लोगों को, ठीक है। मैनर बोले तो हाउ का आंसर देने वाले, प्लेस वेयर का आंसर देने वाले, टाइम वेन का आंसर देने वाले, रीजन वाई का आंसर देने वाले, M P T R, manner, place, time, reason. Are you getting me? Any problem my dear? यहां तक मेरे हिसाब से कोई समस्या आप लोगों के सामने नहीं आने वाली है और वो चीजें हमने देख ली है। फ्रीक्वेंसी बोले तो how often का आंसर देने वाले जो शब्द होते हैं मित्रों, वो भी एडवर्ब होते हैं। मित्रों बताइए यहां तक कोई दिक्कत हो, कोई तकलीफ हो तो do tell us. बेफिक्र होके हमारे सामने चीजों को रखिए, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं है। यदि नहीं है तो आगे चलिए, ठीक है। इधर देखिए अच्छे तरीके से, रमन नाम है और नाम है तो नाउन होगा, सब्जेक्ट है, वर्कड वर्ब है। रमन ने काम किया, हार्ड बताओ किसके लिए आया, यह समझना है। हार्ड रमन है या काम हार्ड किया? रमन हार्ड नहीं है, रमन वर्कड हार्ड, रमन ने काम किया। हाउ कैसे, हाउ का आंसर दे रहा है, इसीलिए मित्रों ये एडवर्ब है और एडवर्ब भी एम लगा देता हूं, एडवर्ब ऑफ मैनर, हाउ का आंसर देने वाला भी बताया था मैनर, ठीक है। आगे चलिए, एडवर्ब है मित्रों। इसके अलावा रमन फिर से नाउन है, वर्कड वर्ब है, हार्ड किसके लिए है आपको भी पता है, जैसे ऊपर वर्कड के लिए है वैसे यहां पर भी किसके लिए है, वर्कड के लिए आया है, एडवर्ब है और एडवर्ब ऑफ मैनर है, आपको विदित है, पता है इस चीज का। और वेरी किसके लिए है, वेरी हार्ड, ये वेरी इसी के लिए है, वेरी हार्ड। तो देखो ऊपर वाला जो हार्ड है, ठीक है, किसकी बात कर रहा हूं, ऊपर वाला जो हार्ड वर्ड है वो एडवर्ब है मैनर वाला, किसकी विशेषता बता रहा है, वर्ब की। तो पहले में तो विशेषता आप लोग ध्यान दीजिएगा, वर्ब की विशेषता बता रहा है। दूसरे में ये वेरी किसके लिए, वेरी हार्ड, तो हार्ड पहले से एडवर्ब है तो एडवर्ब की विशेषता भी दूसरा एडवर्ब, एक एडवर्ब जो है वो दूसरा एडवर्ब की विशेषता बता सकता है। पहले में वर्ब की विशेषता, दूसरे में एडवर्ब की। रमन मित्रों फिर से क्या है, नाउन है, इज क्या है, वर्ब है, ठीक है। वाइज बुद्धिमान कौन है भाई ये बताओ, इज बुद्धिमान है, वेरी वाइज है या फिर रमन वाइज है? रमन, ये लो जी मित्रों, ये वाइज रमन के लिए है। नाउन की विशेषता कौन बताएगा, एडजेक्टिव बताएगा। और ये लो वेरी किसके लिए है, वेरी वाइज, तो एडजेक्टिव की विशेषता भी कौन बताएगा, एडवर्ब। तो यहां पर एडवर्ब किसकी विशेषता बता रहा है, एडजेक्टिव की विशेषता। आगे देखिएगा फ्रैंकली, ये पूरे सेंटेंस के शुरुआत में आए फिर कॉमा आ जाती है तो मान लेना ये भी एडवर्ब है, इसको बोलते हैं हम सेंटेंस एडवर्ब, पूरे सेंटेंस को ही मॉडिफाई कर रही है।
आई आपको पता ही है प्रोनाउन है, एम वर्ब है, ए डिटर्मिनर है, डिटर्मिनर के बाद हमेशा नाउन आता है, ये फुल स्टॉप है। ये एक एक शब्द के बारे में, एक एक आपके पंक्चुएशन मार्क के बारे में हम अच्छे तरीके से वाकिफ भी हैं और बहुत अच्छे मजे से पढ़ भी रहे हैं। देख लो दोस्तों, आप लोगों को यह देखना है कि कौन सा शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है मित्रों, उसके बाद में आप लोगों को कोई भी नहीं रोकने वाला है। मैं इतना आप लोगों को अश्योर कर सकता हूं, अच्छे से समझा सकता हूं। यही कह रहा हूं मित्रों, जम के पढ़िए, ढंग से पढ़िए, ताकि किसी भी प्रकार की आप लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं आए। ठीक है, बताओ जरा। आगे चलिए, क्या दोस्तों यहां तक की कहानी क्लियर है? तो आप बोलेंगे यहां तक से ही काम नहीं चलने वाला है, थोड़ा इसको समझिए क्या है। आइए दोस्तों मैं अच्छे से समझा देता हूं। आप लोगों को बताकर आया था कि डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द नाउन होगा। यदि आपने मेरी क्लास नंबर दो देखी हो तो उसमें समझ में आ जाएगा पार्ट्स ऑफ स्पीच का क्लास नंबर टू। डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द मित्रों हमेशा नाउन होगा। जैसे मैंने यहां पर ही बता दिया आप लोगों को, क्या बताया है जरा देखना। Nisha is a teacher, Nisha जो है वो एक टीचर है। तो आपको पता है ए क्या है मित्रों, बोलो डिटर्मिनर है। और बताया था डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द आंख मूंद कर विश्वास करें पक्का नाउन होगा। A word that falls just after a noun, that definitely that that must be a noun. दोस्तों थोड़ा सा और आगे लेके चलता हूं। कई बार मित्रों ऐसा भी पाया गया है कि डिटर्मिनर और नाउन के बीच में कभी कभार एक शब्द और एंट्री मार जाता है, तो चिंता करने की क्या बात है बताओ भाई, वो शब्द एडजेक्टिव होगा, क्योंकि संज्ञा की विशेषता बताने का ठेका किसके पास है, एडजेक्टिव के पास है। याद रखिए मित्रों, डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द नाउन होएगा, लेकिन कई बार क्या होता है डिटर्मिनर और नाउन के बीच में कोई और शब्द आ जाता है तो वो पक्का एडजेक्टिव होएगा। जैसे हमने देखा Nisha is a beautiful teacher या ए वाइज टीचर, बुद्धिमान अध्यापक अध्यापिका है। ये रहा, ये जो ए है मित्रों ये क्या है बोलो, डिटर्मिनर है। किसके लिए आया है? डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द मित्रों नाउन है। ठीक है, अब कुछ क्या बोलते हैं कि सर ये तो ए, लगभग से पूछिएगा ए किसके लिए, सर वाइज के लिए है। अच्छा वाइज के लिए है तो फिर मिटा के देखो जरा, आप कह तो रहे हो Nisha is a wise, Nisha एक बुद्धिमान है, आज तक हुआ है क्या ऐसा? आज तक तो ऐसा हुआ नहीं। ये तो बीच में कोई शब्द आ गया तो हम क्या करें, डिटर्मिनर और नाउन के बीच में ये ए इस टीचर के लिए है, टीचर कैसा है, wise, wise teacher, teacher wise, noun की विशेषता बताने का ठेका किसके पास है, एडजेक्टिव के पास है।
तीसरी महत्वपूर्ण बात, यदि किसी सेंटेंस में डिटर्मिनर आ जाए, डिटर्मिनर और एडजेक्टिव से भी पहले कोई वर्ड आ जाए तो एडवर्ब, फिर एडजेक्टिव, फिर नाउन। ये याद कर लिया मित्रों तो सब कुछ ठीक हो गया। अब फिर रटोगे आप, रटोगे तो फंसोगे, मैं क्या करूं, रटना बिल्कुल नहीं है दोस्तों। डिटर्मिनर आ गया ना तो नाउन आएगा कि नहीं आएगा? ये रहा नाउन। नाउन की विशेषता, संज्ञा की विशेषता विशेषण बताता है, और विशेषण की विशेषता क्रिया विशेषण बताता है। डरने की क्या बात है? अरे भाई नाउन की और प्रोनाउन की विशेषता कौन बताएगा? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव की एडजेक्टिव तो नहीं बता सकता, कौन बताएगा? एडवर्ब बताएगा। तो लास्ट में फॉर्मूला हमारे पास क्या है? पहले तो क्या है, डिटर्मिनर और नाउन। डिटर्मिनर और नाउन के बिटवीन यदि कोई वर्ड इंसर्ट कर, करवा रहा हो तो फिर वो एडजेक्टिव को करवाएंगे। क्यों? क्योंकि नाउन की विशेषता आपका कौन बताने वाला है? एडजेक्टिव बताएगा। और एडजेक्टिव से भी पहले आएगा तो फिर वो एडजेक्टिव नहीं होएगा मित्रों, एडवर्ब होगा। I say got it, any problem my dear? That's great, बहुत खूब, मजा आ रहा है मित्रों। ऐसा ही काम आप लोगों को करना है। एक सेंटेंस ले लेते हैं, वही का वही सेंटेंस आ रहा है मित्रों, कोशिश करना आंसर देने की। Nisha is an extremely wise teacher. An क्या है दोस्तों बता दो फटाफट, डिटर्मिनर है। आया किसके लिए? टीचर। सर टीचर के लिए तो ए आना चाहिए, एन। हमेशा निकटतम ध्वनि देखी जाती है आर्टिकल के लिए, निकटतम ध्वनि को देखेंगे मित्रों, निकटतम ध्वनि को देखा जाता है, निकटतम ध्वनि को देखा जाता है। ठीक है मित्रों, टीचर नाउन आ गया। नाउन की विशेषता, नाउन कैसा है? वाइज है, टीचर वाइज है, तो ये लीजिएगा एडजेक्टिव आ गया। और ये एक्सट्रीमली किसके लिए है? वाइज के लिए, तो एडजेक्टिव की विशेषता कौन बताएगा? एडवर्ब बताएगा। ये पढ़ने के बाद में मित्रों मैं आपको पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। दोस्तों नाउन और प्रोनाउन की विशेषता एडजेक्टिव बताएगा, ये याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा मैंने आप लोगों के सामने एक और बात रख दी, और वो क्या थी कि नाउन और प्रोनाउन के अलावा सभी शब्दों की विशेषता कौन बताएगा? एडवर्ब बताएगा। MPTR manner, place, time, reason बताने वाले शब्द हमेशा एडजेक्टिव एडवर्ब होंगे, और फ्रीक्वेंसी बताने वाला वर्ड भी एडवर्ब होगा। क्लियर हो गया दोस्तों? डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द हमेशा नाउन होता है। डिटर्मिनर कौन से शब्द होते हैं? लास्ट क्लास में बताया था, आर्टिकल्स, A an the, this that these those, each every, either neither, संख्या बताने वाले, मात्रा बताने वाले, ठीक है, अधिकार बताने वाला, मेरा तुम्हारा हमारा उसका इनका उनका, ऐसे कुछ शब्द बताए थे आपको, ठीक है। तो डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द नाउन होएगा। डिटर्मिनर और नाउन के बिटवीन यदि कोई शब्द है मित्रों तो वो एडजेक्टिव होगा। क्या होगा? एडजेक्टिव होगा। और इसके अलावा मैंने आप लोगों को क्या बताया, एडजेक्टिव से भी पहले आए तो एडवर्ब, तो लास्ट में क्या बना? Determiner plus adverb plus adjective plus noun, क्योंकि नाउन की विशेषता एडजेक्टिव, एडजेक्टिव की एडवर्ब, डिटर्मिनर किसके लिए? नाउन के लिए प्रयुक्त हुआ है। मित्रों कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है, आ, मजा आए ना आए लेकिन ज्ञान आ रहा है। और जो भी कुछ अच्छी चीज आती है ना तो बड़ा दुख होता है, ठीक है, दुख के साथ आती है। जो चीज पढ़ी हुई होती है वही पढ़ाई जाती है तो आनंदानुभूति होती है। जो चीज नहीं पढ़ी हुई है फिर कोई नई चीज पढ़ाई जाए तो एक बार थोड़ी सी सनक तो आती है, सलवटें तो गिरती है मस्तिष्क में, ठीक है, यहाँ पर लला, अपना जो ललाट है उस पर सलवटें तो गिरती हैं, लेकिन ये बात कह जरूर सकता हूं, ठीक है, कि जिसने कुछ नया ही नहीं सीखा फिर जन्म लेने का मतलब ही क्या है। हर दिन में आप यूं ही उठते हैं और बिना कुछ नया सीखे ही वापस जाके पड़ जाते हैं, इट मीन्स मजे आने वाली तो बात नहीं है फिर, ये बात है। और मित्रों हमेशा याद रखें, मार्टिन लूथर ने एक बहुत अच्छी बात कही, ठीक है, यदि आप उड़ सको तो उड़ो, ठीक है, दो और उड़ नहीं सको तो दौड़ो, और दौड़ नहीं सको तो चलो, चल नहीं सको तो रेंगो, लेकिन आगे बढ़ते रहो, लेकिन आगे बढ़ते रहो। उड़ सको तो उड़ो, उड़ नहीं सकते तो दौड़ो, और दौड़ नहीं सकते तो चलो, और चल भी नहीं सकते तो रेंगो, लेकिन आगे बढ़ते रहो। रेंगोगे तो भी पीछे तो नहीं आओगे। Slow and steady wins the race, that's it. इससे अच्छी बात और क्या कहेगा कोई पर्सन। ठीक है मित्रों, चीजों को अच्छे तरीके से देखिएगा। Neha is, uh, Nisha is an extremely wise teacher. चलिए इसके बाद में मैं आप लोगों को आगे लेके चलता हूं। इतना क्लियर होने के बाद में मित्रों अब हम चर्चा कर लेते हैं किसके बारे में, वर्ब के बारे में। चलो दोस्तों, वर्ब क्या होती है, आपके लिए बिल्कुल नई चीज। वर्ब बोले तो क्रिया। अच्छे तरीके से देखिए, मेरे हिसाब से इसके बारे में कुछ ज्यादा बताने की कोई बात नहीं है। वर्ब को आप लोग इजीली देख लेंगे कि वर्ब होती क्या है। दोस्तों देखिएगा, A verb is a word, ठीक है, वर्ब क्या है मित्रों, एक ऐसा शब्द है जो क्या करता है, a verb is a word which is used, a verb is a word used to express, एन एक्शन और स्टेट। ये रहा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, क्रिया एक ऐसा शब्द है मित्रों जो आप लोगों को क्या बताता है, ठीक है, या तो एक्शन बताता है या फिर किसी स्टेट को बताता है। जैसे यहां पर पहला ही आ गया है sentence, Jaipur is a big city. आगे देखिएगा दोस्तों, I am a disco dancer, सुना होगा गाना I am a disco dancer, ठीक है। हेमंत टीचेस वेल, हेमंत अच्छा पढ़ाता है, ठीक है। और देखिए कि मित्रों, नेहा राइट्स नीटली, बड़ा सुंदर लिखती है। पहला सेंटेंस, वर्ब का इतना सा ही काम है दोस्तों, या तो वो आपके सामने एक्शन को शो करेगी, काम के होने का बोध करेगी, या फिर किसी स्टेट को दर्शाएगी, स्टेट कंडीशन को दर्शाएगी। जैसे Jaipur is a big city, तो जयपुर कोई काम नहीं कर रहा, ये स्टेट है, ये रहा स्टेट इज को एक वर्ब है दोस्तों यहां पर, Jaipur is a big city, ये स्टेट है, वर्ब है। I am a disco dancer, okay, मैं डिस्को डांसर हूं, ठीक है, तो ये एम डांसर होने की स्थिति को ही बता रहा है। हेमंत टीचेस, पढ़ाने में मित्रों एक्शन हो रहा है, और वैसे ही नेहा राइट्स नीटली, लिखने में भी क्या हो रहा है, एक्शन हो रहा है। नेहा लिखती है, कैसे लिखती है, कैसा लिखती है, नीटली लिखती है, साफ सुथरा लिखती है। तो राइट की विशेषता कौन बताएगा मित्रों, एडवर्ब बताएगा। विशेष ध्यान देना। Are you getting me? Noun पढ़ लिया, प्रोनाउन पढ़ लिया मित्रों, एडजेक्टिव पढ़ लिया, एडवर्ब पढ़ लिया, वर्ब पढ़ लिया, ठीक है। आगे देखिएगा, प्रेपोजिशन काफी इंपॉर्टेंट, और प्रेपोजिशन को मैं सिंपल लैंग्वेज में आप लोगों के सामने रखूंगा। प्रेपोजिशन मित्रों दो शब्दों से मिलकर बना है, प्री और पोजीशन। याद रखिए मित्रों, प्रेपोजिशन दो शब्दों से मिलकर बना है, एक प्री है और दूसरा क्या है बोलो, पोजीशन है, ठीक है। अब हमने देखा कैसे और किस हिसाब से, तो कैसे आया। प्री का मतलब होता है बिफोर, और पोजीशन का मतलब होता है प्लेस। दोस्तों याद रखना, प्रेपोजिशन एक ऐसा स्थान है, प्री का मतलब देखो क्या है, पहले, और पोजीशन का मतलब होता है स्थान, अर्थात प्रेपोजिशन एक, अच्छा पहले स्थान, किससे पहले स्थान, तो याद रखना प्रेपोजिशन के बारे में इतना सा ध्यान देना होता है कि प्रेपोजिशन एक ऐसा शब्द होता है जिसका प्रयोग सामान्यतः नाउन या प्रोनाउन से पहले होता है। मित्रों यदि आपने ऐसा भी देख लिया तो ये लो प्रेपोजिशन कंप्लीट हो गया। दोस्तों प्रेपोजिशन किसे कहते हैं अच्छे तरीके से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मैं डेफिनेशन लिख देता हूं क्या होती है। A preposition is a word used with a noun or pronoun. एक नाउन और प्रोनाउन के साथ यूज होता है मित्रों, टू शो, क्या दर्शाने के लिए, एक रिलेशन दर्शाने के लिए, ठीक है। ध्यान देना, a preposition is a word used with a noun or a pronoun to show, ठीक है, to show how a person or thing or a thing denoted by it. A preposition is a word used with a noun or a pronoun. ये रहा, ठीक है, जो, जो आपने देखा है पर्सन और thing denoted by the noun और pronoun, denoted by the noun और pronoun, denoted by the noun और pronoun stands in relation to something else, in a relation to something else या someone else. ये रहा दोस्तों, याद रखना ये काफी लंबी चौड़ी डेफिनेशन आई। A preposition is a word used with a noun or pronoun to show how the person or thing denoted by the noun or pronoun stands in relation. ठीक है, stands, समझ में आया? अच्छे तरीके से समझिए।
प्रेपोजिशन किसे कहते हैं? A preposition is a word. Preposition एक ऐसा शब्द है यूज्ड विद अ नाउन और प्रोनाउन। ये बात अच्छे से समझा दी, जो नाउन और प्रोनाउन के साथ यूज होती है। टू शो, ये दर्शाने के लिए, हाउ ए पर्सन और थिंग, कैसे कोई भी पर्सन और जो थिंग होता है, कैसे कोई भी नाउन और देखो यूज्ड विद नाउन और प्रोनाउन टू शो, ये दर्शाने के लिए हाउ ए पर्सन और थिंग, कैसे कोई पर्सन और थिंग जो डिनोट हो रही है किसके द्वारा, बाय द नाउन और pronoun stands in relation to something else. आपको मैं इतनी सी बात बता दूं यार, ज्यादा लंबी चौड़ी डेफिनेशन पर ध्यान नहीं देना। प्रेपोजिशन उस शब्द को कहते हैं जिसके बाद नाउन या प्रोनाउन का यूज हो, दैट्स इट। मतलब प्रेपोजिशन हमेशा नाउन और प्रोनाउन के साथ स्टैंड करता है और टू शो, और यह भी दर्शाता है कि कैसे एक आदमी या फिर वस्तु जो नाउन और प्रोनाउन के द्वारा जो डिनोट हो रही है वो उसके रिलेशन में यूज होती है। ठीक है, जरा समझते हैं कैसे, आगे चलिए। जी, एक सेंटेंस आया है, ही वेंट अपस्टेयर्स। बड़ा मजा आएगा, समझिए। आगे आ गया ही वेंट अप। डिफरेंस देखिए दोनों में। ही वेंट अप दोस्तों यहां पर पक्का प्रेपोजिशन है। क्यों है? क्योंकि आगे नाउन आ गया। और नीचे वाले में ही वेंट वर्ब, गया, कहां गया, और आपको भी पता है दोस्तों कहां का आंसर क्या आता है, एडवर्ब आता है। तो यहां वाला अप क्या है मित्रों, एडवर्ब है, ये वर्ब है। और दोनों में पहला शब्द मित्रों क्या है, प्रोनाउन है। मैं तो आपको यह बता रहा हूं कि कैसे यहां पर अप एक प्रेपोजिशन बन गया और यहां पर अप एक कैसे एडवर्ब बन गया मित्रों, जरूर याद रखना, ठीक है, विशेष ध्यान देना। जैसे एक सेंटेंस आ गया, the late bus is mine, और आगे देखिएगा दोस्तों, सॉरी हम तो इनकी बात कर रहे थे, किसके बारे में, प्रेपोजिशन के बारे में। और देखिएगा एक सेंटेंस, रमन टीचेस वेल, अच्छे से तरीके से समझिए और देखिएगा, Raman teaches well, Raman is well, Raman went to the well. आइए दोस्तों, तीनों में रमन क्या है बताने की जरूरत ही नहीं है। पहला सेंटेंस देखो, रमन नाउन है, टीचेस वर्ब है, रमन पढ़ाता है, कैसे पढ़ाता है, तो ये पढ़ाने की विशेषता, रमन अच्छा है या पढ़ाता अच्छा है, पढ़ाता कैसा है, तो एडवर्ब ऑफ मैनर आ गया है। Raman is well, Raman noun है, इज वर्ब है, रमन है, कैसा है, अच्छा है, तो ये एडजेक्टिव हो गया वेल, उसके हेल्थ के बारे में बता रहा है, Raman is well. Raman noun है, वेंट गया, रमन कहां गया, टू प्रेपोजिशन आ गया, प्रेपोजिशन टू द वेल, वैसे भी डिटर्मिनर के बाद नाउन आ रहा है। Raman went to the well, Raman कुएं पे गया। तो आप यार कैसे बता सकते हो कि वेल का मतलब अच्छा होता है? आप बोलना किसी भी शब्द के वास्तविक अर्थ या फंक्शन का पता कब तक नहीं लगाया जा सकता जब तक आप उस वर्ड को किस में यूज नहीं कर लें, सेंटेंस में यूज ना कर लें मित्रों। ठीक है, वेल का मतलब जब नाउन होगा तो इसका मतलब ट्यूबवेल वाला कुआं हो गया, ठीक है, और इसी का मतलब वेल जब एडवर्ब होगा तो, सॉरी एडजेक्टिव होगा तब इसका मतलब क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा हेल्थ वाइज। और जब एडवर्ब होगा तब मित्रों आप इसको क्या बोलेंगे, अच्छी तरह से। ये लीजिए मित्रों, और क्या चाहिए आपको? एक शब्द के एक से ज्यादा मीनिंग हो सकते हैं मित्रों, डिपेंड किस पर करेगा, सेंटेंस पर। इसीलिए कहता हूं आइसोलेट, आइसोलेशन में जो वर्ड्स हमने पढ़े हैं ना उनको मत पढ़िए, एक एक शब्द को अलग अलग करके मत पढ़ा करो कभी भी। यदि पढ़ने का ज्यादा ही शौक हो तो आप सिंपल सी बात है मित्रों, कैसे पढ़ेंगे बताओ, सेंटेंस में यूज करके पढ़िए, आपको कोई भी नहीं रोकने वाला। ठीक है, आगे चलिए। फिर कंजंक्शन किसे कहते हैं, तो एडवर्ब और प्रेपोजिशन में जरूर ध्यान देना। प्रेपोजिशन के बाद नाउन का आना अनिवार्य है, जब नाउन नहीं आ रहा है तो फिर वही शब्द क्या बन जाएगा, एडजेक्टिव आपका एडवर्ब बन जाएगा। मित्रों नंबर एट पर आ रहा है आपका कंजंक्शन। क्या आ रहा है, कंजंक्शंस। तो यहां तो आपको खुद को ही पता चल रहा होगा को, ठीक है, को का मतलब ही क्या होता है, टुगेदर। और ये रहा जंक्शन, जंक्शन का मतलब ही क्या होता है दोस्तों बताओ, ज्वाइन करना किसी चीज को, जोड़ने का। तो यहां पर फिर से डेफिनेशन आप लोगों के सामने हाजिर है, क्या बोलने वाले हैं जरा देखिएगा।
A conjunction is a word, a conjunction is a word used to join, used to join words, phrases and sentences together. Clauses are sentences together. ये रहा मित्रों, कंजंक्शन एक ऐसा शब्द है मित्रों जो शब्दों को, फ्रेजेस को आपस में जोड़ने का काम करता है। ठीक है, आगे चलिए, कैसे? फॉर एग्जाम्पल, पहला, Monica and Manisha are cousins. ठीक है, और देखिएगा, a good boy and a bad boy are friends. Monica studied hard and she passed the exam. And she passed the exam. आ जाइए दोस्तों, सब में एंड जोड़ने का काम कर रहा है, कंजंक्शन का काम कर रहा है दोस्तों। इधर मोनिका वर्ड है, इधर भी मनीषा वर्ड है। ए गुड बॉय एक फ्रेज है मित्रों, और ए बैड बॉय ये भी फ्रेज है, कंजंक्शन है मित्रों। मोनिका स्टडीड हार्ड एक सेंटेंस एक क्लोज है मित्रों, और इधर शी पास द एग्जाम एक क्लोज है, तो यहां पर क्लोज को जोड़ने का काम कर रहा है। तो कंजंक्शन किसे कहते हैं? एक ऐसा वर्ड है जो वर्ड को वर्ड से, फ्रेज को फ्रेज से और क्लोज को क्लोज से, ठीक है, एक्सप्रेस करने का या जोड़ने का काम करता है मित्रों। समझ में आ गया? तो कंजंक्शन का काम ही मित्रों जोड़ना है। प्रेपोजिशन भी जोड़ रहा था, लेकिन प्रेपोजिशन अपने बाद में क्या ले रहा था बताइएगा? कोई ना कोई नाउन या प्रोनाउन ले रहा था। मित्रों थोड़ा सा आगे लेके चलता हूं आप लोगों को, और इसके बाद में बात आती है किसकी?
देखिए जरा किसको पढ़ेंगे अपन इसके बाद, interjection, the last but not least. ये भाव होते हैं मित्रों, विस्मयादि बोधक, याद रखिएगा। क्वेश्चन बना कि व्हाट आर इंटरजेक्शंस की इंटरजेक्शंस होते क्या हैं, ध्यान दीजिएगा। An interjection is a word which expresses, दोस्तों एक जो इंटरजेक्शन होता है, an interjection is a word which expresses some sudden feelings. ये रहा an interjection is a word. दोस्तों इंटरजेक्शन एक ऐसा शब्द होता है जो क्या शो करता है, कुछ सडन फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है, ठीक है। An interjection is a word which expresses, जो एक्सप्रेस करता है किसको, सम सडन फीलिंग्स को। कुछ सडन फीलिंग्स जो होती है अचानक से, कि मान लीजिए कोई जीत गया, यस जीत गया, और इतने में कोई खबर मिली कि आपका दोस्त नहीं रहा, तो अचानक से सुन रहे हो बाप रे, ऐसे रोने वाली सी कंडीशन आ जाती है, ठीक है। और कई बार ऐसे कुछ खो जाता है तो भी अपनी हो, या फिर कोई, कोई चीज, कोई दुर्घटना हो जाती है, कुछ तो सुस्ती हो जाते हैं, रोने लग जाते हैं, कई बार यूँ झुंझलाहट सा पैदा आता है, ठीक है। कोई बोलते वाओ कितना मजा आ गया यार, ऐसा, ठीक है। कई बार आश्चर्य हो जाता है, सरप्राइज हो जाता है। जैसे मैच जीता, जीतते ही आपने बोला hurray, yes we have won the match, we have won the match, yes हम मैच जीत गए हैं। वैसे ही देखा दोस्तों एलएस, यस नहीं बोलेंगे ऐसे यस, ऐसा नहीं होगा, एलएस शी इज डेड, कि हे भगवान वो मर गई, मुश्किल से शादी हुई थी और वो भी चल बसी। तो थोड़ी बोलेंगे यस वो चल गई या चल बसी, मजा थोड़ी आता है। फीलिंग्स भी वैसी, एलएस शी इज डेड, आँसू आ रहे हैं। कई बार आप बोलते ब्रावो, शाबाश बेटा, मजा आ गया, bravo, you have done well, शाबाश बेटा बहुत बढ़िया किया, यू हैव डन वेल। ये क्लास लेने के बाद में मैं आपको पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ मित्रों कि आपको कोई भी नहीं रोकने वाला है कौन से पार्ट से, एक एक शब्द को आइडेंटिफाई करने से। विस्मयादि बोधक अव्यय, एक एक चीज आज की क्लास में मैंने समझाने की कोशिश की। The parts of speech part zero three लेकर हाजिर हुआ। सेंटेंसेस तो नहीं हो पाए, टाइम की शॉर्टेज रही आज, ठीक है मित्रों। इसमें बताया गया, फटाफट से देखिएगा। लास्ट क्लास में आप लोगों को बता दिया था नाउन और प्रोनाउन और डिटर्मिनर के बारे में, आज शुरुआत की थी एडजेक्टिव के बारे में। तो मैंने यहां पर बिल्कुल क्लियर कर दिया आप लोगों के सामने कि एडजेक्टिव और एडवर्ब, एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों ने ही विशेषता बताने का ठेका ले रखा है, लेकिन दोनों में क्या डिफरेंस है वो भी मैंने आप लोगों के सामने यहां पर बता दिए एडजेक्टिव और एडवर्ब के बारे में। दोस्तों नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताने का कॉन्ट्रैक्ट किसके पास है? एडजेक्टिव के पास है, और अन्य सभी की विशेषता बताने का कॉन्ट्रैक्ट किसके पास है? एडवर्ब के पास है। एडवर्ब किसे कहते हैं? नाउन और प्रोनाउन को छोड़कर अन्य सभी शब्दों की विशेषता कौन बताएगा मित्रों? एडवर्ब बताएगा। या आगे याद रखिएगा, और भी बताया था MPTR, manner place time reason, ये बताने वाले, मैनर प्लेस टाइम रीजन बताने वाले या फ्रीक्वेंसी बताने वाले शब्द भी मित्रों एडवर्ब होंगे। दोस्तों डिटर्मिनर के बाद आने वाला शब्द नाउन होगा, डिटर्मिनर और नाउन के बिटवीन मित्रों यदि कोई शब्द है तो वो एडजेक्टिव होगा, और एडजेक्टिव से पहले भी कोई शब्द आए तो एडवर्ब होगा। तो फाइनली हमारे पास क्या बना? Determiner plus adverb plus adjective plus noun. क्यों बना? डिटर्मिनर तो आ ही गया दोस्तों, लास्ट में चलिए नाउन, ठीक है, नाउन की विशेषता एडजेक्टिव बताएगा, एडजेक्टिव की एडवर्ब बताएगा, याद रखना। और डिटर्मिनर किसके लिए आया है? नाउन के लिए। तो determiner plus adverb plus adjective plus noun, क्योंकि नाउन के साथ एडजेक्टिव ही आ सकता है, एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब ही आ सकता है, ठीक है, ऐसा देख लिया है। और उसके बाद में मित्रों हमारे पास निकल कर आया क्या? वर्ब किसे कहते हैं? वर्ब दो ही चीज बताती है, a verb is the word used to express an action और स्टेट। और उसके बाद में हमने लिया मित्रों प्रेपोजिशन किसे कहते हैं? प्रेपोजिशन एक ऐसा शब्द होता है जो दो शब्दों से मिलकर बना, प्री और पोजीशन, अर्थात प्रेपोजिशन के बाद हमेशा क्या लगाओ आप? नाउन या प्रोनाउन लगाओ। यदि प्रेपोजिशन के बाद नाउन और प्रोनाउन नहीं आ रही है तो फिर वो क्या हो जाएगा? प्रेपोजिशन नहीं माना जाएगा, वो एडवर्ब ऑफ प्लेस या कुछ वो माना जाएगा। कंजंक्शन शब्दों को, फ्रेजेस को, क्लॉजेस को आपस में जोड़ने का काम करता है। और एट लास्ट हमारे पास इंटरजेक्शन आया। Interjection is a word which expresses, क्या एक्सप्रेस करता है मित्रों? सम सडन फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है, अचानक से कोई फीलिंग्स उठती हैं उनके बारे में। तो दोस्तों आप कहोगे तो नेक्स्ट क्लास में आप लोगों के लिए हाजिर होऊंगा प्रैक्टिस सेशन को लेके, ठीक है। हमने कंप्लीट कर लिया है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच किसे कहते हैं। यहां से एक क्वेश्चन अक्सर हमारे सामने निकल कर आ जाता है, तो कल फिर हाजिर होऊंगा मित्रों, क्या लेकर? एक एक्सरसाइज वाला पार्ट लेकर। हम उसमें जानेंगे कि क्या होता है सेंटेंस में शब्दों का रोल, कौन सा शब्द वाक्य में क्या कार्य करता है। मित्रों कैसा लगा आज का सेशन, do tell us, हमें जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना काफी है। मैं आपका दोस्त mr Max आज आप लोगों से विदा लेता हूं, कल फिर मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।